हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस नई वीडियो में। इसमें हम बात करेंगे IP Spoofing के बारे में। तो दोस्तों शुरू करते हैं IP Spoofing की जो हमारा डेफिनेशन है उससे। So let's see, with IP spoofing someone intentionally modifies or spoof their IP addresses to trick others into thinking they are someone else or someone somewhere else. So that means कि IP Spoofing के जरिए क्या होता है कि जो भी सोर्स होता है वो अपने आप को एक दूसरों को ट्रिक करके बताता है कि मेरा जो उसका जो अपना ओरिजिनल आईपी होता है उसको छुपा करके एक कोई दूसरा आईपी, फेक आईपी सामने वाले को बोलता है कि मेरा ये एड्रेस है, मेरा ये आईपी एड्रेस है। सो इस केस में अपना ओरिजिनल आईपी छुपा करके उसको जो है एक फेक एड्रेस, आईपी एड्रेस जो सामने वाले को दिखाता है। ये होता है हमारा IP Spoofing. इसमें जो हमारा जो आईपी हेडर होता है उसमें सोर्स आईपी एड्रेस को चेंज करके ये चीज़ किया जाता है। तो दोस्तों आगे हम ये छोटी सी डेफिनेशन इसकी, आप डेफिनेशन इसकी गूगल सर्च कर सकते हो, मल्टीपल तरीके से देख सकते हो कैसे डेफिनेशन है, बट इसका सिंपल मेथड यही है कि जो सोर्स आईपी एड्रेस होता है उसको मॉडिफाई करके या स्पूफ करके सामने वाले को जो डेस्टिनेशन होता है उसको एक गलत आईपी एड्रेस या फेक आईपी एड्रेस या किसी दूसरे का आईपी एड्रेस दिखाना होता है। अब जिसे आप देख रहे हो ये डायग्राम, इसमें हमने क्योंकि स्पूफिंग एक ऐसा काम है जो नॉर्मली इलीगल माना जाता है, जब तक कि कोई इसको अगर कोई करता है कंपनी रिसर्च के थ्रू, रिसर्च के लिए करता है या परमिशन ले करता है, वो एक अलग केस है, लेकिन नॉर्मली IP Spoofing को जो है इलीगल काम माना जाता है, तो और ये अटैकर के द्वारा ही किया जाता है। तो इसलिए मैंने यहाँ पे डायग्राम में एक अटैकर लिया है। एक अटैकर का आप देख रहे हो आईपी 2.2.2 है और ये हमारा एक क्लाइंट मशीन है जिसका कोई ज़्यादा यूज़ नहीं होता IP Spoofing में, बट मैंने यहाँ पे दिखाने की कोशिश इसलिए की है कि ये जो क्लाइंट होता है, क्लाइंट को इस सर्वर पे अलाउ करते हैं। बहुत से सर्वर्स क्या होते हैं अपनी डेस्टिनेशन को जो है फिक्स करते हैं कि सॉरी जो सोर्स आईपी एड्रेस फिक्स कर देते हैं कि सिर्फ इसी सोर्स से मुझे एक्सेस किया जा सकता है। तो जो फायरवॉल लगी होती है उस सर्वर के पीछे, वो वहाँ पे हम एसीएल जो एक्सेस कंट्रोल लिस्ट होती है उसके थ्रू ये डिसाइड करते हैं। तो जो अटैकर होता है वो क्या करता है, अपना आईपी स्पूफ करके कोई ऐसा आईपी दिखाता है जो अलाउ हो, ताकि सामने वाला फायरवॉल जो है या सिक्योरिटी सिस्टम उसको अलाउ कर दे। ये बेसिक तरीका स्पूफिंग का होता है। आगे डायग्राम में हम और तरीके से और अच्छे तरीके से इसको जानने की कोशिश करते हैं कि ये क्या है। दोस्तों जैसा आप ये डायग्राम में देख रहे हो कि जो हमारा ये अटैकर है इसका आईपी एड्रेस हमारा 2.2.2 है और जो हमारा एक क्लाइंट है, नॉर्मली क्या होता है कि जो सर्वर्स होते हैं वो क्लाइंट के लिए एक्सेसिबल किए जाते हैं और, और पब्लिकली बहुत से एड्रेस के लिए या सभी एड्रेस के लिए, so there could be different scenarios. I mean कि ये जो सर्वर है इस सर्वर पे, पे जो सिक्योरिटी है फायरवॉल मैनेज करती है, एसीएल जो जिसको हम बोलते हैं एसीएल, ये फायरवॉल मैनेज करती है। अब एसीएल में क्या हो सकता है हमारे पास सिनारियो, हम आ, सिर्फ एक आईपी एड्रेस या एक particular range of IP address को छोड़ करके सारे आईपी एड्रेस को ब्लॉक करते हैं, या फिर हम यहाँ पे एसीएल में करते हैं कि कुछ ऐसी आईपी जिनकी रेपुटेशन अच्छी नहीं है उनको ब्लॉक करके सारी आईपीज अलाउ करते हैं।
In any of the condition हम फायरवॉल पे कुछ जो सोर्स होते हैं उसको ब्लॉक करते हैं और कुछ सोर्स अलाउ करते हैं। तो नॉर्मली जो हैकर्स के आईपी एड्रेसेस होते हैं वो ब्लॉक ही होते हैं, क्योंकि हैकर्स के आईपी एड्रेसेस जो आइडेंटिफाई होते हैं इनकी रिपुटेशन अच्छी नहीं होती है। तो उस केसेस में क्या होता है, जो हैकर होते हैं अपने आईपी को स्पूफ करके किसी ऐसा आईपी प्रिटेंड करते हैं जो सामने वाले डेस्टिनेशन पे अलाउड हो। जैसे इस केस में हमारे डायग्राम में 1.1.1 जो है ये क्लाइंट का आईपी एड्रेस है जो कि सर्वर के एसीएल में हम मान के चलते हैं कि अलाउड है। तो ये जो अटैकर होगा क्या करेगा, अपने आई सोर्स आईपी में स्पूफ कर देगा इसका आईपी एड्रेस, डेस्टिनेशन तो खैर सर्वर की होगी। तो जब ये ट्रैफिक इस फायरवॉल के पास आएगा तो फायरवॉल देखेगा कि सोर्स में जो इसका आईपी एड्रेस 1.1.1 है, अपनी एसीएल चेक करेगा, एसीएल में देखेगा कि ये वाइट लिस्टेड आईपी एड्रेस है, तो ये ट्रैफिक अलाउड कर देगा। अभी जब ये ट्रैफिक अलाउड कर देगा तो जो हैकर है अब ये जो है DDOS अटैक कर सकता है, या man man in the middle attack कर सकता है, या अगर किसी केस में मान लीजिए कि जो आईपी, बहुत केसेस में क्या होता है, चाइना के जो आईपी एड्रेसेस होते हैं काफ़ी बड़ी मात्रा में चाइना के जो आईपी एड्रेसेस होते हैं ब्लॉक होते हैं, क्योंकि चाइना से बहुत ज़्यादा अटैक आते हैं, साइबर अटैक्स बहुत ज़्यादा चाइना से आते हैं। तो फायरवॉल्स क्या होती हैं, कुछ ऐसी लिस्ट इस्तेमाल करती हैं जिनमें आईपी एड्रेसेस की रिपुटेशन खराब होती है, तो उस आईपी एड्रेसेस को ब्लॉक कर देते हैं। तो अटैक अटैकर के पास आईपी पूल है, मान लीजिए उसकी रिपुटेशन खराब है, तो उस केस में भी क्या करेगा अटैकर, कोई ऐसी आईपी रेंज यूज़ कर लेगा सोर्स आईपी में, या कोई ऐसा आईपी यूज़ कर लेगा जिसकी रिपुटेशन अच्छी हो, तो सर्वर जब फायरवॉल के पास ट्रैफिक जाएगा तो उस केस में भी फायरवॉल उसको अलाउड कर देगा। तो डिफरेंट डिफरेंट सिनारियोज में फायरवॉल जो का या सिक्योरिटी जो डिवाइस होगा वो उस ट्रैफिक को अलाउड कर देगा IP Spoofing होने पे, क्योंकि उसको पता नहीं चलेगा कि इसका एक्चुअली सोर्स क्या है। जो सोर्स इसको मिलेगा वो सोर्स इसके हिसाब से जो इसका एसीएल होगा, इसकी जो Cyber Security की जो पॉलिसी होगी उसके हिसाब से वो ट्रैफिक अलाउड होना चाहिए, उस ऐसा कुछ सोर्स आईपी एड्रेस में दे देगा जो हैकर अटैकर होता है। इस वजह से वो ट्रैफिक अलाउड हो जाती है और इस तरह से IP Spoofing अटैक किया जाता है, क्योंकि नॉर्मली जो ट्रैफिक ब्लॉक होनी चाहिए अटैकर्स की वो ट्रैफिक यहाँ पे अलाउड हो जाती है, क्योंकि सोर्स आईपी एड्रेस यहाँ पे मॉडिफाइड रहता है या स्पूफ्ड रहता है। तो ये अलग-अलग सिनारियोज होते हैं, इन सिनारियोज में हम आने वाली वीडियो में बात करेंगे, बट बेसिकली एसीएल का हमारा सॉरी इस IP Spoofing यही माना जाता है। इसी तरीके से कि एक जो अटैकर होता है अपने आईपी को स्पूफ करके कोई दूसरा आईपी एड्रेस दिखाता है, जिसकी वजह से आईपी जो अटैकर होता है उसकी लोकेशन भी ट्रेस नहीं हो पाती है। और अगर वो ट्रैफिक पर्टिकुलर उसका आईपी एड्रेस ब्लॉक होता है, मान लीजिए अगर 2.2.2 ब्लॉक होता तो उसने स्पूफ करके अपना 1.1 करे तो ये ट्रैफिक अलाउड होगी। अगर ये ट्रैफिक 2.2 डॉट्स होती तो हो सकता है ये यहाँ पे ट्रैफिक ब्लॉक हो जाती। तो डिफरेंट जो है यहाँ पे बेनिफिट लेते हैं अटैकर इस IP Spoofing मैकेनिक से। दोस्तों उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई हो। गुजारिश है कि आप वीडियो को लाइक, वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें। धन्यवाद दोस्तों।